आदाब नाजरीन, आप देख रहे हैं News Mx और मैं आज पहुंचा हुआ हूं डॉक्टर ज़फ़रुल इस्लाम साहब के पास, जो दिल्ली माइनॉरिटी कमीशन के अध्यक्ष हैं, सदर हैं। और ज़फ़रुल इस्लाम साहब, अभी जिस तरीके से ये सारा माहौल चल रहा है जमात को लेकर के, आपने दिल्ली सरकार को, केजरीवाल साहब को एक लेटर भी लिखा जिसमें आपने मांग की कि जो ये जमात का एक अलग से कॉलम बनाया गया है उसके नतीजे जो निकल रहे हैं वो बहुत बाहर गलत तरीके से जो है लोग उसको ले रहे हैं, तो इस पे क्या रद्द अमल रहा सरकार का, सबसे पहले इस पर जानना चाहूँगा।
सरकार ने इस पर अमल किया और उसको निकाल दिया गया है, और उसी के साथ साथ उसका असर जो कि ये चीज़ मीडिया में अच्छी तरह चली गई, उसका असर ये हुआ कि तमाम दूसरी सरकारें, यानी सेंट्रल गवर्नमेंट भी और दूसरी स्टेट्स गवर्नमेंट भी ये काम करती थी, उन्होंने भी ये बंद कर दिया। अब tablighi jamat का नाम कोरोना वायरस के सिलसिले में नाम नहीं लिया जाता। तो ये एक बहुत अच्छी बात है, इसलिए कि मामला सिर्फ tablighi jamat का नहीं है। tablighi jamat वालों ने गलती की थी, इसमें कोई शक नहीं है, उन्होंने एंटिसिपेट नहीं किया था।
जी।
उन्होंने जब हालात बिल्कुल ही गंभीर, बल्कि फरवरी के आखिर तक और मार्च के शुरू में तो बिल्कुल वाज़ेह हो गया था कि ये चीज़ें आने वाली हैं, और उस वक्त tablighi jamat का एक हिस्सा जो कि तुर्कमान गेट में जिसका मरकज़ है, उसने अपने सारे प्रोग्राम ख़त्म कर दिए थे, लेकिन वो दूसरा हिस्सा जो कि निज़ामुद्दीन में है, वो उसने इसरार किया, नहीं जी हमारा सब कुछ चलेगा वैसे ही। तो ये गलत था। हम एक माशरे के अंदर, एक मुल्क के अंदर, एक दुनिया के अंदर रहते हैं और जो मसाइल दूसरों के होते हैं वो हमारे ऊपर असरअंदाज होते हैं। और यही नहीं बल्कि अगर हुकूमतें जो है हमारे फ़ायदे के लिए कुछ कहती हैं तो हमको उन्हें सुनना पड़ता है। कभी कभी कड़वी गोली भी, इस वक्त जो हम खा रहे हैं वो कड़वी गोली है, बहुत ही कड़वी गोली है, लेकिन ये इसलिए ज़रूरी है ताकि लाखों लाखों लोगों की यहाँ मौतें ना हो जाएं, बल्कि वो चीज़ जो है कम से कम जो है महदूद दायरे में आए। इस वजह से फ़िलहाल ये जो लॉकडाउन शुरू हुआ है, ये क्वारंटाइन शुरू हुआ है, लोगों की टेस्टिंग हो रही है, लेकिन उन लोगों ने किसी की बात नहीं सुनी और बिलाखिर उसी वक्त सुनी जबकि बिल्कुल मजबूर कर दिए गए। उस वक्त जब गवर्नमेंट ने उनको एक एक अल्टीमेटम दे दिया कि अगर आपने अभी नहीं सुना तो कल सुबह को यहाँ पर कमांडोज़ आएंगे, वो ज़बरदस्ती खाली कराएंगे। उस वक्त उन्होंने सुनी बात, जो गलत बात थी। आपको जब माशरे में रहते हैं तो दूसरों का भी ख्याल करना पड़ता है। माशरे में और लोग हैं, सोसाइटी के साथ पुलिस है, एडमिनिस्ट्रेशन है, हिफ्ज़ान सेहत के लोग हैं, गवर्नमेंट है, ये सब सोचती हैं आपके लिए। कभी कभी गलत भी होता है, मैं जानता हूँ, लेकिन बहुत बड़े मसाइल में ऐसा नहीं हो सकता। अगर हमारी किसी दूसरे मुल्क से जंग हो रही है तो हम ये थोड़ी कहेंगे हम अलग रहेंगे, हम उसी के गवर्नमेंट के साथ हैं, हम हुकूमत के साथ रहेंगे। तो ये इसमें गलती हुई थी, लेकिन जिस तरह से उसको मीडिया ने देना शुरू किया और कोरोना जिहाद इस तरह की बातें और शुरू की और झूठ बोलना शुरू किया कि तबलीगी लोग जो है ये मुतालबा कर रहे हैं।
नंगे घूम रहे हैं, नर्सों से बदतमीज़ी कर रहे हैं, जो बाद में मालूम हुआ कि गलत था। उसके बावजूद मीडिया ने उन बातों को नहीं दिखाया जो गलत था।
जी।
पुलिस कह रही है कि गलत था लेकिन नहीं दिखाया और ये जारी रहा और मैं समझता हूँ आज भी जारी है कि tablighi jamat के नाम पर मुसलमानों के ऊपर हमला हो रहा है।
जी।
tablighi jamat ने एक गलती की थी, उसको सज़ा उनको मिलनी चाहिए, ठीक है, बिल्कुल दुरुस्त बात है।
जी।
लेकिन अगर 1200 लोग वहाँ अंदर थे, तो ये मौलाना साद का ख़त है जिसमें 1200 लिखा उन्होंने, 1200 लोग जब वहाँ थे तो 1200 लोग लेके आप जो है ना 20 करोड़ मुसलमानों को कटघरे में नहीं खड़ा सक, कर सकते।
जी।
ये बहुत ही गलत था। और ये जो हुकूमतें कर रही थी, ख़ुद दिल्ली की हुकूमत भी, दूसरी हुकूमत भी, मरकज़ी हुकूमत भी, कि अलग से वो आंकड़ा जो है वो tablighi jamat का दे, उससे जो मीडिया का जो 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 प्रोपेगेंडा चल रहा था वो दोनों मिल करके आम मुसलमानों पर शुरू हो गया था। और उसके नतीजे में गांव में, कस्बों में, शहर में, ख़ुद दिल्ली के अंदर बहुत से वाक़यात ऐसे हुए जिसमें मुसलमानों पर हमले हुए।
जी।
इसलिए कि जब एक माहौल बनता है तो उसमें जो ऐसे लोग होते हैं जो कि गलत किस्म की सोच रखते हैं, एंटी सोशल होते हैं या कुछ नफ़रत में जो है ना वो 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 जल रहे होते हैं, तो उनको मौका मिल जाता है गलत काम करने का। तो वो गलत काम हुए यहाँ पर। यहाँ पर एक गांव के अंदर जो हरिवाली गांव है उसके अंदर आ, मैं समझता हूँ उसे मार डाला गया, लेकिन कम से कम बहुत ज़्यादा ज़ख्मी ज़रूर कर दिया गया उसको। लेकिन कुछ इत्तला ये भी है कि वो मर भी गया वो आदमी, जिसका नाम के आ, मेरे ख़्याल में दिलशाद भी कहा गया है और महबूब भी कहा गया है, मेरे ख़्याल में दोनों ही उसका नाम है। और उसके अलावा पास का एक गांव है, कुतुबगढ़ गांव है, वहाँ का एक नूर मोहम्मद है, उसकी भी खूब पिटाई हुई है। और उसके अलावा जगह जगह पे कहा जा रहा है कि मुसलमानों को हम यहाँ घुसने नहीं देंगे, मुसलमान जो खाँचे वाले या ये जो रेड़ी वाले और ये जो आते हैं उनको अभी पिटाई हुई है अभी यहाँ पे मोलर बंद में, जिसके बारे में हमने पुलिस कमिश्नर को ख़त लिखा और अगले दिन ही उसकी गिरफ़्तारी हो गई, जो कि बहुत ही अच्छी बात है।
जी।
लेकिन ऐसा होना ही नहीं चाहिए था। हुआ इसलिए कि मीडिया ने और हुकूमत ने भी एक ख़ास तरीके से एक गलत मैसेज दे दिया या देने की कोशिश की, जैसा मैं नहीं जानता उनके दिल में क्या था, लेकिन बहरहाल ये हुआ कि उसकी वजह से गलत मैसेज में आया कि जैसे कि कोई मुसलमान उसको फैला रहे हैं, मुसलमान भी उसका शिकार थे, मुसलमान भी उसी तरह से मासूम थे, वो कोई जानबूझ करके नहीं जाके कोरोना को ख़रीदता है या उसको उसको लेता है कि अपनी जान के।
नहीं, ये ये तमाम ये तमाम सारी बातें रहीं क्योंकि उसी दौरान जो है लॉकडाउन का ऐलान कर दिया गया, तो जितने जमाती थे वो सब वहाँ रुक गए। लापरवाही इसमें मरकज़ की रही है और इसका केस कोर्ट में भी जा चुका है, तो फैसला तो अदालत करेगी जो भी आ, साबित होता है।
हाँ।
लेकिन उससे पहले जो ये नैरेटिव चलाया गया, जो माहौल ये किया गया ख़राब, अभी जो ओखला विधानसभा के आपके विधायक हैं अमानतुल्लाह खान साहब, उन्होंने भी एक ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने कहा है कि पहली बार तीन मार्च को जो है क्वारंटाइन किया गया था मरकज़ को, उसके तीन मार्च उन्होंने कहा है उसमें।
तेरह, बारह मार्च को। नहीं नहीं, मैंने देखा है उस चीज़ को, बारह मार्च लिखा हुआ है।
जी। जी।
बारह मार्च को उन्होंने जो उसमें दिया हुआ फ़ोटो कि बारह मार्च को डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ने वहाँ पर एक ख़ास नाम लिख करके ये आदमी क्वारंटाइन यहाँ पे है, एक आदमी के लिए, सबके लिए नहीं, एक आदमी, बिल्डिंग के लिए भी नहीं, एक आदमी के लिए।
जी। जी। जी।
तो ये चीज़ भी अगर ये दुरुस्त है तो जो अंदर जो लोग हैं, जो ज़िम्मेदारान हैं, उनको फ़ौरन ही नोटिस देना चाहिए था कि भाई यहाँ एक ख़तरनाक चीज़ हो गई है।
हम्म। लेकिन लेकिन केजरीवाल सरकार जो है वो इकतीस मार्च को आके इस चीज़ की अपडेट देती है कि यहाँ पर ये मामला चल रहा है। तो इसके बीच के जो दिन थे, ये तीन से अगर इकतीस तक की बात करी जाए तो ये सत्ताईस दिन रहे, इसमें सरकार क्या इसमें लापरवाही रही? एसडीएम के खिलाफ जो है इसमें अभी तक क्यों कोई कार्रवाई नहीं कर रही है दिल्ली सरकार? ये कि, किस हद तक आप इसमें लापरवाही समझ रहे हैं आप?
नहीं देखिए, इसमें लापरवाही, इसमें लापरवाही सिर्फ मरकज़ ही की नहीं थी।
मरकज़ की जो है वो वो तो है। जी।
नहीं नहीं, मुझे बात पूरी कर लेने दीजिए, मैं बात उसी पे आ रहा था।
जी।
मैं मरकज़ ही की ज़िम्मेदारी नहीं है, उन्होंने एक गैर ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा किया, ऐसी जो हमारी मकामी जो सूबाई गवर्नमेंट है उसने भी मुज़ाहरा किया। बाईस तारीख़ को मौलाना साद साहब जो है चीफ मिनिस्टर को ख़त लिख चुके थे कि हमारे यहाँ बारह बारह सौ लोग मौजूद हैं, आप उनको निकालने का इंतज़ाम कीजिए।
जी।
लेकिन बाईस तारीख़ से लेकर तीस तारीख़ तक तो कोई इंतज़ाम नहीं हुआ।
जी।
उसके बाद उन्होंने पच्चीस तारीख़ को या चौबीस तारीख़ को मरकज़ के लोगों ने लिख करके निज़ामुद्दीन पुलिस स्टेशन को लिख करके दिया है कि ऐसा है, हमको जो है यहाँ से निकलवाने का इंतज़ाम कीजिए। तो ऐसा भी नहीं है कि मरकज़ वाले कुछ भी नहीं कर रहे थे, उन्होंने शुरू में गलती की, लेकिन जब उनको लग गया कि अब लॉकडाउन हो गया तो उन्होंने कुछ कोशिश की कि भाई ऐसा हो। और चूँकि ये चीज़ जो इंतज़ामिया है या एडमिनिस्ट्रेशन है उसके ज़रिए ही हो सकती है, वो तो ख़ुद तो निकल नहीं सकते, निकलेंगे तो उनको पकड़ लेंगे, जेल भेज देंगे उनको। उन्होंने कोशिश की और उस पर अमल नहीं हुआ, पुलिस ने अमल नहीं किया। पुलिस बहरहाल जो मकामी जो सरकार हमारी सूबाई है उसके हाथ में नहीं आती है, दूसरे के उसमें आती है, उन्होंने भी कुछ नहीं किया। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट बहरहाल जो मकामी गवर्नमेंट है उसके हाथ में आता है, उसने कुछ नहीं किया। अब डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जिसने के जो कहा जा रहा है कि बारह तारीख़ को उसने वहाँ पर एक नोटिस चस्पा किया था कि फ़लाँ आदमी जो है वो कोरोना जो है पॉजिटिव है और यहाँ पे क्वारंटाइन किया जा रहा है, उससे पूछा जाए वही क्या तुमने खाली एक आदमी को क्यों किया? अगर इसके अंदर बारह सौ लोग बैठे हुए थे तो तुमने सिर्फ एक आदमी को क्यों किया आखिर आपने? तो ये उसकी भी ज़िम्मेदारी बनती है। और मैं समझता हूँ जैसे ही हालात नॉर्मल होंगे, अभी तो हम गैर गैर मामूली हालात में हैं, तो ये सब सवाल उठेंगे और सबको इसका जवाब देना पड़ेगा। हमारी जो मकामी गवर्नमेंट उसको भी देना पड़ेगा, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को देना पड़ेगा, पुलिस को भी देना पड़ेगा। पुलिस मिली हुई है, पुलिस की दीवार यानी बैक जो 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 खल जो पीछे की दीवार है यानी थाने की और मरकज़ की दीवार मिली हुई है।
जी। हम्म। थाना है जामिया जी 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 जी।
वो वो मतलब जो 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 मेन रोड है उसके ऊपर जो है थाना है और ये एक, एक गली में ये है, लेकिन बीच में और कुछ नहीं है। तो उनसे भी सवाल किया जाएगा कि तुम जो है क्या इतने लाखबर थे, बेखबर थे?
जी।
क्या तुम्हारे पास इतने मुखबिर बैठे हुए तुमको बता नहीं रहे थे? और तुम जो है एस एच ओ साहब तुम निकल कर के तुमने देखा नहीं है? दो मिनट का रास्ता है, बल्कि एक मिनट का रास्ता है, वो निकल के देखते हुए क्या क्या हो रहा है। तो इसमें बहुत से लोगों की लापरवाहियाँ हैं, लेकिन अफसोस यह है कि मीडिया ने और हुकूमतों ने भी कुछ इस तरह से कुछ किया कि सारी ज़िम्मेदारी जो है tablighi jamat पे आ जाए और tablighi jamat के बहाने सारे मुसलमानों पे आ जाए। तो ये एक गलत सोच थी और मैं समझता हूँ ये चीज़ दुरुस्त नहीं है और इस, इस ये सोच जो है किसी तरह से भी न मुल्क के मफाद में है और न ही जो है एक साफ़ सुथरी पॉलिटिक्स के मफाद में है। अगर हम गंदी पॉलिटिक्स करना चाहते हैं तो फिर ठीक है, इस तरह की बातें दुरुस्त होती हैं, लेकिन अगर हम इस्लाह चाहते हैं, हम एक बेहतर समाज चाहते हैं, ऐसा समाज जो तरक्की करे, हम तरक्की की बात कर रहे हैं और इस वक्त हमको डर लग रहा है कि कोरोना वायरस की वजह से हमारा मुल्क पीछे चला जाएगा, तो अगर हमको आगे ले जाना है और अब भी जब ये ख़त्म होगा आगे ले जाना है तो सब लोगों को मिल कर के जद्दोजहद करना पड़ेगा, पूरी कौम को।
जी।
अगर 20 करोड़ लोग वहाँ से निकाल दिए जाएंगे तो मुल्क कभी भी तरक्की नहीं करेगा, ज़िंदगी भर नहीं करेगा। तो 20 करोड़ लोगों को लेकर के ही आगे बढ़ सकते हैं आप।
देखिए, तो ये तो इस इस मुसीबत की घड़ी में सबको एक साथ आने की और एक साथ लड़ने की, एक साथ खड़े होकर के इससे जंग लड़ी जाए, ये ज़रूरत है। लेकिन ऐसे ही माहौल में जब हुकूमत का दोहरा चेहरा, दोहरा रवैया इख्तियार हो जाए और वो लगातार सामने भी आने लगे, तो ये एक गौर फ़िक्र का जो है मौजू बन जाता है। इसी के बीच में जिस तरीके से लॉकडाउन है और अभी पुरानी दिल्ली का जो चांदनी चौक का इलाका है, ये मटिया महल और ये विधानसभा आती है और चांदनी महल इलाका है, वहाँ एक वीडियो है जो पुलिस की वायरल हो रही है कि वहाँ सिविल कपड़ों में कोई लोग पब्लिक को मार रहे हैं वहाँ पर। तो ये इस तरीके की जो वीडियो थी, इस तरीके की जो तस्वीरें थी, ये तेईस चौबीस में जो फरवरी में दंगा हुआ दिल्ली के अंदर, उस वक्त भी सामने आई। तो क्या ये एक गौर का और एक फ़िक्र का मौजू नहीं है जिस तरीके से वहाँ पुलिस वालों के साथ सिविल ड्रेस में लोग मार पिटाई कर रहे हैं? सीसीटीवी कैमरे की भी फुटेज है उसमें और मारते हुए भी साफ हैं।
सही है, वो मैंने देखा है, ऐसा नहीं है, उसको जो नॉर्थ ईस्ट डिस्ट्रिक्ट से उसका मुवाज़ना नहीं कर सकते, वहाँ तो एक एक क़यामत आई हुई थी, ऐसा नहीं है।
जी। जी।
आ, मतलब अगर हमारे यहाँ तवाज़ुन नहीं रहेगा तो हम जो है सही नतीजे नहीं पहुँच पाएंगे।
हम्म।
ये एक मसला है कि ये सिविल ड्रेस में लोग मुमकिन है वो पुलिस के ही हों, इसलिए कि पुलिस वाले भी अपने पुलिस स्टेशन ही में रहते हैं, ज़रूरत पड़ती है चलो निकलो भाई बगैर लिबास पहने आ गए वो, तो ये बाकायदा शिकायत वहाँ दर्ज होनी चाहिए।
हम्म।
अगर एस एच ओ के लेवल पे नहीं हो तो डी सी पी के लेवल पे करना चाहिए, वहाँ नहीं तो कमिश्नर ऑफ पुलिस के उस पर होना चाहिए।
एक दूध वाले को पीटा गया वहाँ पे, हालांकि उस शिकायत कर दी गई है वहाँ पर।
और और जी हाँ, उसके दूध वाले के के बेटे को पीटा गया जी, वो मैं मैंने देखा है, वो उसकी भी शिकायत होनी चाहिए।
जी जी जी, दूध वाले के बेटे को। जी।
देखिए तरीक़ा जो है ना, मीडिया ट्रायल नहीं हो सकता। अगर आप जो है चाहें कि टेलीविज़न पर मसला हल कर दें, ऐसा नहीं है, एक तरीका है।
जी। जी।
अगर एक आपको शिकायत है तो आप पुलिस स्टेशन जाइए, वो नहीं सुनता है आपको, उसके ऊपर डीसीपी है, वो नहीं सुनता है तो उसके ऊपर कमिश्नर है, अगर वो भी नहीं सुनता है तो आपके पास अदालत है।
हम्म। जी।
तो हमको जो है ज़रा सी सब्र और मेहनत करना चाहिए कि मामलात को आखिर तक ले जाएं। अगर अदालत भी वह नहीं सुनती है तो चुप हो जाएंगे, भाई हमने सारी कोशिश कर ली, लेकिन कोशिश करें तो।
हम्म। हम्म।
हमारे लोग आम तरीके से, माफ़ कीजिएगा, कोशिश नहीं करते हैं, बल्कि सही तरीके से मामलात का तय्युन भी नहीं कर सकते। ये मैं, मैं बार बार देखता हूँ, मेरे पास शिकायत आती है, ना उसमें जगह है, ना उसमें नाम है, ना उसमें जो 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 आदमी जो पीड़ित है उसका नाम है, कुछ नहीं।
हम्म।
जब तक आप पूरी मालूमात नहीं देंगे तो एक्शन भी नहीं हो सकता है।
जी।
तो वो जो तरीक़ा है कि आप एस एच ओ से शुरू करें, यानी पुलिस स्टेशन शुरू करें और अदालत तक जाइए, जाइए, बिल्कुल जाइए। अगर इस तरह से सौ पचास लोगों ने अपने अपने केस वहाँ पे ले गए तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि सब लोग साफ़ हो जाएंगे, ये मामला साफ़ हो जाएंगे, हर आदमी को मालूम हो जाएगा कि भाई देखो ये लोग ऐसे नहीं हैं कि जो जो, जो ऐसे बर्दाश्त कर लेंगे, बल्कि ये लोग जो है आखिर तक हमको ले जाएंगे और हमको सज़ा होगी। गलतियाँ हो रही हैं, पुलिस से भी गलतियाँ हो रही हैं, एडमिनिस्ट्रेशन भी गलती हो रही है, और दूसरी जो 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 ब्यूरोक्रेट्स हैं उनसे गलतियाँ होती हैं, लेकिन हमको चाहिए कि हम उनको ख़िलाफ़ बाकायदा शिकायतें दर्ज कराएं।
हम्म।
बहुत से लोग हमारे पास भी शिकायत है, भाई हमारा नाम मत लेना। भाई आपके अंदर अगर इतनी हिम्मत नहीं है तो हम आगे क्या कर सकते हैं, हमको भी सबूत देना पड़ेगा ना।
जी।
अगर मैं किसी को जो है लिखता हूँ तो अगर बग़ैर सबूत के लिखता हूँ, हमने सुना, ये बात काफ़ी नहीं है। या तो भाई अखबार में छपती हम उसको मान लेते हैं, या आप बाकायदा एक तफसील लेकर के आइए। तो हमारे यहाँ भी कमिश्नर कमीशन
नहीं तो जो जो लोग शिकायत करते हैं वो अपना नाम सामने नहीं लाना चाहते, इसकी वजह क्या मानते हैं आप? क्योंकि इंसाफ नहीं मिलता या उन्हीं को मुजरिम बना के खड़ा कर दिया जाता है, इसकी क्या वजह है?
भाई नहीं, ऐसा होता है, ऐसा होता है कि उनको उनको तंग किया जाता है, ये बात दुरुस्त है।
जी।
लेकिन अगर हम चाहते हैं कि इंसाफ मिले, हम चाहते हैं कि जो मुजरिम हैं उनको सज़ा मिले, हम चाहते हैं कि ये चीज़ें दोबारा ना हो, फिर हमको सामने आना पड़ेगा। ऐसा नहीं है। देखिए अब हर्ष मंदर जैसे लोग हैं जिनको तंग किया जा रहा है, और दूसरे गोपीनाथन क्या नाम उनका है, दूसरे और बहुत से इस तरह के I P S I S अफसरान हैं और दूसरे लोग हैं, सामने आते हैं, आना पड़ता है, उनको तंग किया जाता है, इसमें कोई शक नहीं है।
जी।
लेकिन उसके बावजूद वो करते हैं, भाई कब तक तंग करेंगे? ठीक है तंग करेंगे, ऐसा अगर अल्लाह पाक ने मुकद्दर किया तो होगा उसका, लेकिन जुल्म के सामने हमको उठना चाहिए, बोलना चाहिए। और जो वसाइल जो भी हमारे सामने इस वक्त कानूनी तरीके से हमारे हाथ में है वो हमको उसको अपनाना चाहिए। तभी जो है, खाली हमारा मसला नहीं है, अगर एक चीज़ आम हो जाती है तो फिर ये सबके लिए हो जाती है।
जी।
अगर ये होगा भाई मुसलमान की पिटाई कर सकते हो, कोई कुछ नहीं तुमको होगा, फिर हर जगह ऐसे ही होना शुरू हो जाएगा। लेकिन मालूम होगा कि भाई नहीं नहीं ऐसा तो है नहीं, ये तो ये तो ये तो आखिर तक ले जाते हैं, ये तो हमको जेल पहुँचा के रहेंगे, फिर वो नहीं करेंगे। तो हमको इसमें ज़रा सा दिलेरी के साथ और ज़रा सा यानी हिम्मत के साथ सामने आना चाहिए।
हिम्मत के साथ सामने आने की ज़रूरत है। जी।
और जो मुजरिम हैं, मुजरिम मौजूद होते हैं, वो हर सोसाइटी में होते हैं, ऐसा नहीं है कि अमेरिका में भी होते हैं, ब्रिटेन में होते हैं, हर जगह ही होते हैं, लेकिन वहाँ पर लोग खामोश नहीं रहते हैं। वहाँ पर जो है उनको आखिर तक ले जाते हैं, उनको सज़ा होती है और जब सज़ाएँ होने लगेंगी तो ये जुर्म ख़त्म हो जाएंगे।
हम्म।
तो सहना जो है वो वो तरीक़ा नहीं है, सहना उसको ख़त्म नहीं है, बल्कि सामने आकर के उसका मुकाबला करना और आखिर तक ले जाना उसको और उनको सज़ा दिलवाना, इसमें जो है ना, हाँ त, हाँ बढ़ता ही जाएगा, वो आम हो जाएगा वो।
जी। जब तक जुल्म सहते हैं तो वो बढ़ता ही चला जाता है। लेकिन मैं जी मैं इसी के साथ में एक चीज़ और जोड़ना चाहूँगा। अभी जैसे अब रमज़ान शुरू होने वाले हैं तो इसमें मुस्लिम माइनॉरिटी कमीशन जो है आपकी तरफ से क्या सरकार इसमें तैयारी कर रही है? रमज़ान को लेकर के क्या कुछ तैयारी की गई है? किसी तरीके का कोई रूट मैप बनाया गया है?
नहीं नहीं, देखिए कमीशन का काम जो है, जो जो मजहबी त्यौहार होते हैं उसकी प्लानिंग करना नहीं होता है, लेकिन अगर हमें कोई ख़दशा होता है कि ऐसा होने वाला है तो हम पुलिस को या एडमिनिस्ट्रेशन को या हुकूमत को लिख करके बताते हैं कि भाई ऐसा होना चाहिए।
जी इसमें जी।
उससे पहले भी हमने किया है, कभी कुछ त्यौहार आए हैं, कभी जैसे कि कांवड़ वगैरह आते हैं, इस तरह हमने किया है कि भाई ऐसा एहतियात किया जाए या राइट का ख़दशा है, ये सब किया जाए।
जी।
लेकिन अब रमज़ान में तो अब बता दिया गया आपको, रमज़ान होता या ना होता, बता दिया गया कि आपको लॉकडाउन के दरमियान इस तरह से रहना है, आप जो है चार से ज़्यादा जमा न कीजिए, मस्जिद में चार से ज़्यादा लोग नमाज़ न पढ़ें, तो उसका उस पर जो है अमल करना ज़रूरी है, हमारे लिए नहीं, पूरी सोसाइटी के लिए, सिर्फ हमारा मसला नहीं है।
जी। जी।
भाई अगर मैं मर जाऊँ तो मैं अपना ज़िम्मेदार होता हूँ, लेकिन मैं किसी और को क्यों मारूँ? मैं अगर मैं जाकर निकलता हूँ।
नहीं, जो सरकारी सहूलतें हैं, जो खाने पीने की चीज़ें हैं, ज़रूरत की जो रोज़मर्रा की ज़रूरतें हैं, मैं उनको लेकर के ज़्यादा जो है इस पर तवज्जो के साथ पूछना चाह रहा हूँ।
नहीं देखिए वो चीज़ें बिलउमूम मिल रही हैं, ऐसा नहीं है, हम भी यहाँ बैठे हुए हैं, हम
क्योंकि वहाँ से इस तरह की शिकायत आ रही है जब से पुरानी दिल्ली के अंदर टीन शेड लगा करके गलियों को बंद किया गया है, वहाँ राशन की चीज़ें नहीं पहुँचने दी जा रही हैं, सब्जियाँ जो है वहाँ नहीं पहुँचने दी जा रही हैं, और जो कुछ सोशल वर्कर वहाँ पे खाना खिलाने का काम कर रहे थे, एक तंजीम है, तो वो उसको वहाँ से राशन लेने के लिए जाना है, हालांकि उसके पास पास भी मौजूद है, एसडीएम का पास मौजूद है, सब चीज़ उसके पास मौजूद है, लेकिन फिर भी उसको बैरिकेड पार नहीं करने दिया जा रहा है। तो इस तरीके जबकि हम्म।
नहीं देखिए एक ख़ास हो, मैंने वो वीडियो देखा हुआ है, एक ख़ास दुकान की बात हो रही है, लेकिन क्या और दुकानें बंद हो गई क्या? हम यहाँ पर भी देख रहे हैं, हम लोग अपने ज़ाती इस्तेमाल के लिए भी और जो कुछ बांटते वगैरह उसके लिए भी, एक दुकान बंद हो गई, दूसरी दुकान से हमने ख़रीदना शुरू किया, तीसरी दुकान से भी ख़रीदना शुरू कर दिया। भाई आपके एक ही मोहल्ले में या मोहल्ले के बाहर भी ऐसे लोग मौजूद हैं जो कि यही काम कर रहे हैं। तो ऐसा नहीं इसरार करना चाहिए कि बैरिकेड के अंदर जो है एक दुकान है वहीं से हमको ही लेना है, हमको और जगह से नहीं लेना, ऐसा नहीं करना चाहिए। अलबत्ता अगर कोई इस तरह की दिक्कत आ रही है तो आ, सरकार के इल्म में लाएँ। अगर वो चाहते हैं कमीशन की तरफ से हो तो हमको बताएं, एग्जैक्टली बताएं कि फ़लाँ जगह फ़लाँ जगह ऐसा हो रहा है, तो हम जो है उस सिलसिले में हुकूमत को या ज़्यादा या ज़्यादा बेहतर होगा हम पुलिस कमिश्नर को लिखते हैं और उस पर अमल होता है होता है। कितनी दुकानें भी खुलवाई हमने इसमें कि लिख करके भाई फ़लाँ जगह क्यों दुकान बंद कर दी गई है।
अच्छा, आप जिस तरीके से एक्टिव रहते हैं और बढ़ चढ़ कर बात भी उठाते हैं माइनॉरिटी की, दिल्ली स्टेट हो या कोई भी राज्य हो, स्टेट लेवल पर माइनॉरिटी कमीशन उसी के अंडर में आता है, चाहे वो केंद्र सरकार के अंडर में हो। लेकिन अब जिस तरीके से आप एक्टिव हैं और आपका रिन्यूअल का टाइम है, क्या लगता है आपको कि सरकार इसके ऊपर कोई एक्शन लेगी जिस तरीके से आपने ये आवाज़ उठाई और उनको ख़त लिखा केजरीवाल को, क्या इसमें आपके साथ कुछ इस तरीके का लगता है कि आप कोई कार्रवाई सरकार की तरफ से आपके खिलाफ की जा सकती है?
नहीं
क्योंकि देखने में आता है लगातार।
नहीं नहीं देखिए, सुनिए, मैं ये सब चीज़ें सोचता ही नहीं।
जी। जी।
मुझे ये परेशानी बिल्कुल नहीं है कि मैं पहली दफ़ा बना या दूसरी दफ़ा बनाऊँ बनूँगा, ये सब मुझे सोचता ही नहीं मैं इसमें। जो सही काम है वो करना चाहिए आदमी को और वही मैं करता हूँ मैं। और हमने यानी ये पहली दफ़ा थोड़ी हुआ है, लोग समझ रहे हैं पहली दफ़ा नोटिस, ऐसा नहीं है। हुकूमत को हमने बहुत नोटिस दिए हुए हैं और काम हुआ है, बहुत से काम हुए हैं, लेकिन उसका ज़्यादा हम प्रोपेगेंडा नहीं करते। काम होना चाहिए, असल में काम होना चाहिए।
जी।
और अगर कहीं पर कोई अड़चन हो रही है, कहीं पर कोई अफसर जो है वो रोक रहा है, तो उसके ख़िलाफ़ जहां हमको मालूम हो जाता है सही तरीके से, वो कहीं हेल्थ डिपार्टमेंट होता है, कहीं वो एजुकेशन डिपार्टमेंट होता है, कहीं वो पुलिस डिपार्टमेंट होता है। पुलिस के लोगों की सज़ाएँ करवाई हैं हमने, कई लोगों को जो है मुअत्तल कराया है, लाइन हाजिर कराया है, ये सब हुआ है सब। लेकिन हम बस ज़्यादा हंगामा नहीं करते, अमल होना चाहिए। अगर किसी का कोई ऐसा है तो मैं इसके बारे में कभी सोचता ही नहीं कि कल क्या होगा। यानी जो अल्लाह पाक ने लिखा हुआ वही होगा, लेकिन हमको अपना काम सही करना चाहिए, हमारा ज़मीन मुतमईन हो। मुझे मुझे अफसोस इस बात का है कि हमारे पास वो पावर्स नहीं जिसमें कि हम और बहुत कुछ कर सकते थे, और इसी के साथ हमारे पास इतना स्टाफ भी नहीं है। गवर्नमेंट ने आज तक हमें अच्छा स्टाफ नहीं दिया है, काफ़ी स्टाफ नहीं दिया।
हम्म।
हम उनको बता रहे हैं, लिख के भेज रहे हैं, लेकिन अभी तक जो है ऐसा नहीं हुआ है। तो कुछ कमज़ोरियां ऐसी हैं जिसकी वजह से जो कुछ हम चाहते हैं वो नहीं कर पाते हैं। और ख़ुद हमारे पास जो पावर्स भी हैं, कुछ उन्होंने दिया है, कुछ नहीं दिया है। इसकी तफसील भी हम गवर्नमेंट को बताते रहते हैं कि भाई ऐसा ऐसा कीजिए, लेकिन जब तक वो नहीं हो जाए तो ये कमीशन सही माने में फ़आल नहीं हो पाएगा और सही माने में वो काम जो इसके जो कि लोग इसके मुंतज़िर हैं वो नहीं कर पाएगा। बहुत कुछ कमीशन कर सकता है बशर्ते कि उसके बाद अच्छा स्टाफ हो और उम्दा यानी काफ़ी स्टाफ हो। अच्छा का मतलब ये काफ़ी स्टाफ हो।
जी।
हमारे पास आजकल कुल मुश्किल से कागज़ के ऊपर ग्यारह आदमी जो है गवर्नमेंट ने दिए हुए हैं। ग्यारह में से कितने छुट्टी पर रहते हैं, कितने क्या रहते हैं।
और
ये ग्यारह आदमी जो पूरे दिल्ली के लिए दिए गए हैं, स्टाफ जो आपको दिया गया।
स्टाफ, हमको जो स्टाफ गवर्नमेंट ने जो स्टाफ दिया हुआ है, मतलब ये क्लर्क है या सेक्शन ऑफिसर है, फलां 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 भी है, तो ये काफ़ी नहीं है।
जी। जी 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 जी। हम्म
हम उनसे कह रहे हैं कम से कम इसको डबल कीजिए आप इसको। अभी तक ऐसा नहीं हुआ है। जिस दिन हो जाएगा कमीशन और अच्छी तरह से काम कर पाएगा। ऐसे हम चाहते हैं कि हमारे पास मामलात की तहकीक करने के लिए भी एक टीम हो। जब तक हमारे पास आठ दस आदमी ऐसे नहीं होंगे, कोई शिकायत आई भाई जाओ इसको देख करके आओ।
जी।
अभी हम क्या करते हैं कि हम पुलिस से कहते हैं कि भाई चेक करो इसको।
हम्म।
अब पुलिस की रिपोर्ट जैसी भी आती है उसको मानना ही पड़ता है। कभी कभी उसका इनकार भी करते हैं, भेज देते हैं वापस कि भाई ये ये ठीक नहीं, दोबारा करो इसको।
हम्म।
लेकिन अगर हमारे पास अपना ही स्टाफ होता है तहकीक करने का तो कमीशन बहुत अच्छा काम कर सकता है। तो बहुत सी चीज़ें हैं जो कि हम सरकार को बता रहे हैं, लेकिन वो कहाँ तक, इसलिए कि हमारी जो भी एडवाइस है वो कोई ज़रूरी नहीं कि वो माने, बहरहाल गवर्नमेंट है वो, अगर वो मानते हैं तो कमीशन अच्छा काम कर पाएगा। लेकिन मैं ज़ाती तौर पर अपने बारे में कभी नहीं सोचता, जो कुछ अल्लाह पाक ने लिखा है वही होगा।
नहीं तो इसमें जब आप सरकार को बताते हैं लगातार इस स्टाफ की जैसे कमी है, तो स्टाफ की कमी कई जगहों पर बताई जाती है, कई ऐसे इदारे हैं जहां पर जी जी बहुत इदारे ऐसे हैं।
पूरे पूरी दिल्ली गवर्नमेंट में ऐसा है, पूरी दिल्ली गवर्नमेंट में स्टाफ की कमी है।
तो इसको सरकार क्यों सीरियस नहीं लेती, क्यों स्टाफ नहीं बढ़ाती है इसमें, क्या वजह मानी जाती है इसकी, अगर आपकी बात समझ।
इसमें देखिए, इन्होंने अपने आप को ख़ुद ही जो है बहुत सी ज़ंजीरों में बांध रखा है।
जी।
एक ज़ंजीर यह है कि स्टाफ की तयन का इन तकर्रुरी का तरीक़ा बड़ा मुश्किल कर रखा है कि बहुत से टेस्ट हैं, ये हैं, वो हैं, पूरे एक यानी एक आदमी को रखने के लिए अगर हम अभी मांगें उनसे तो जो उन्होंने सवालनामा बनाया हुआ है कि भाई आप इसे क्यों चाहते हैं, वो तकरीबन 120 से 123 सफ़े का सवालनामा है।
अच्छा।
अब उसे कौन डिपार्टमेंट उसको भरेगा उसको, भाई क्यों और कैसे और उसकी इम्प्लीकेशन क्या होगी, उसके बगैर क्यों काम नहीं चल रहा आपका वगैरह वगैरह।
जी।
तो ये क्यों मुश्किल कर रखा है?
हम्म।
आसान के एक सफ़े का सवालनामा बनाइए खाली, भाई आपको क्या ज़रूरत है और आप लिख के भेज दीजिए। इसी तरह से उनके अपने जो उनके जो प्रोसीजर हैं वो बड़े लंबे हैं।
जी।
प्रोसीजर जो है तकरीबन डेढ़ साल दो साल लग जाता है किसी एक की तकर्रुरी में।
हम्म।
तो ये ऐसा नहीं होना चाहिए, भाई ज़रूरत है तो आज होना चाहिए।
जी।
ये चीज़ शायद जो जो बहुत ही ऊंचे लेवल पे ऐसा मसला नहीं होगा, लेकिन आम जो डिपार्टमेंट्स हैं नीचे उनके लिए यही मसला है कि तकर्रुरी में भी बहुत दिन लग जाता है उसमें। तो इससे अपने आप को उनको निकालना चाहिए। और मैंने इसके बारे में लिखा है कि जो ब्यूरोक्रेटिक जो आपने निज़ाम बना रखा है वो अच्छा नहीं है, इसके अंदर जो है तब्दीली आनी चाहिए। और हमारे कमीशन की बात नहीं है, बल्कि मैं समझता हूँ कि पूरे स्टेट जो है, यानी सूबाई स्टेट भी और जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, हर जगह ये मसला है कि ब्यूरोक्रेसी जो है वो काम नहीं करने दे रही है। वो बनाई गई है काम करवाने के लिए, लेकिन ये उल्टे जो है ये एक हर्डल बन गई है, ये एक जो है ना अड़चन बन गई है, वो काम नहीं होने देती है। वो उसकी वजह क्योंकि बहुत से इन्होंने इन्होंने रेगुलेशंस फला फला बना रखे हैं जिसकी वजह से काम नहीं होता है। तो आसान कीजिए उसको।
हम्म। लेकिन अब मैं अगर दिल्ली सरकार की बात करूं, केजरीवाल साहब की बात करता हूं मैं अगर, तो केजरीवाल की तरफ से लोगों का जो रुझान था और जो एक नज़रिया था, अगर दंगों के बाद की बात की जाए, जिस तरीके से ये माहौल ख़राब हुआ है दिल्ली के अंदर, और उससे पहले शाहीन बाग का जो ये मामला चल रहा था C A N R C N P R को लेकर के, इस पर खामोशी इख्तियार करना, फिर ये जो मुस्तफ़ाबाद इस तरीके के ये मामले हुए इस पर खामोशी इख्तियार करना, फिर ये मरकज़ के बारे में लापरवाही का पूरा अपना एक नज़रिया पेश कर देना और फिर आखिर में जब सवाल आकर के इसके ऊपर खड़ा कर देना, ये किस तरीके से दिखाता है सरकार की लापरवाही को? या इसमें साफ़ तौर पर यह माना जाए कि हर सियासी पार्टी जो भी हो वो पहले सिर्फ इस्तेमाल करती है मुसलमानों का या माइनॉरिटी का, उसके बाद फिर जब सत्ता में आ जाती है तो फिर उसका इसी तरीके से शोषण होता है और नज़रअंदाज कर दिया जाता है। क्योंकि कई लोगों के इस तरीके के नज़रिए बन रहे हैं, कमेंट आते हैं कि केजरीवाल से तो ख़ास करके ऐसी उम्मीद नहीं थी दिल्ली के अंदर।
दुरुस्त है, मैं आपकी बात मानता हूँ कि केजरीवाल से ये उम्मीद नहीं थी कि इतना बड़ा दंगा हो जाए, उसके बारे में वो खामोश रहें और ये कह देना कि ये पुलिस का मामला है, पुलिस हमारे हाथ में नहीं है, इतना काफ़ी नहीं है। ये बात दुरुस्त है कि जो यहाँ की जो सूबाई हुकूमत है दिल्ली की, उसके पास पुलिस नहीं है, जबकि छोटे छोटे जो स्टेट हैं, मणिपुर है, तेलंगाना है, कौन कौन, इनके पास पुलिस होती है, पुलिस इनके हाथ में होती है, जबकि यहाँ पे पुलिस इनके हाथ में नहीं है, बल्कि ये लेफ्टिनेंट गवर्नर के हाथ में है, जो कि सीधे सीधे जो है होम मिनिस्टर के लिए को, को जवाबदेह होता है।
जी।
तो ये बात दुरुस्त है कि जो है इनके हाथ में नहीं, लेकिन उसके बावजूद हुकूमत हुकूमत होती है। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट तो आपके हाथ में है, एस डी एम तो आपके हाथ में है, बहुत कुछ आपके हाथ में है। अगर ये चाहते तो इसमें शायद वहाँ तक ना पहुँचता जहाँ तक पहुँच पाया। जाके खड़े हो जाते डी सी पी के ऑफिस में, जो कि उस दंगे के इलाके के बाहर था वो, वहाँ जाकर खड़े हो जाते लोग जो है यहाँ पे हुकूमत के वज़ीर वगैरह, चीफ मिनिस्टर साहब वो जा खड़े हो जाते तो यकीनन जो है फ़र्क पड़ता, और उन्होंने वो नहीं किया।
जी।
और लेकिन ये बात भी दुरुस्त है कि देखिए बिलउमूम जो भी राइट होते हैं पूरे मुल्क में, वहाँ पे रिलीफ वगैरह नहीं मिलती है, बिलउमूम नहीं मिलती है, शाज़ व नादिर कहीं होता है, जैसे कि मुजफ्फरनगर में हुआ था, लेकिन वो उमूमन जो है आप जो है ना बरसों बरसों तड़पते रहते हैं, कुछ भी नहीं मिलता।
जी।
यहाँ इन्होंने फ़ौरन ऐलान किया कि भाई जिनको घर टूटे हैं उनको मिलेगा, जिनके घर दुकानें जो है जलाई गई हैं उनको मिलेगा, जो लोग मरे हैं उनको मिलेगा, जो ज़ख्मी हैं उनको मिलेगा, फ़ौरन किया। और जब वो हमें कम लगा तो हमने कमीशन की तरफ से लेटर भेजा उनको कि ये मुनासिब नहीं है, ये कम है, तो उन्होंने फ़ौरन वो चंद दिन के अंदर ही उसको बढ़ा दिया उसको। हालांकि अभी मैं समझता हूँ कि पूरी तरह से काफ़ी नहीं है, लेकिन उन्होंने सुनी बात, हमारी बात सुनी और उन्होंने बढ़ाया उसको। तो ऐसा कहना है कि उन्होंने कुछ नहीं किया, ये भी गलत बात है। ये इंसाफ का तकाजा है कि हम उसको, उस, उसको जितनी गलती की उतनी ही कहें। गलती की है कि उन्होंने उस वक्त नहीं बोले, ये बात दुरुस्त है, लेकिन उसके बाद उन्होंने अपनी कोशिश की, जो मदावा करने की, लोगों के ज़ख्म पर मरहम पट्टी करने की कोशिश की है।
और उसी के साथ आपने जिक्र किया शाहीन बाग का, तो शाहीन बाग में देखिए, शाहीन बाग के नाम पर जो है bjp आम आदमी पार्टी को कटहरे में खड़े खड़ा कर रही थी। ये कह रही थी यही लोग करा रहे हैं, यही लोग उनके पीछे हैं, यही लोग उनकी शह पे है। तो ऐसे हालत में ये मुनासिब नहीं था कि चीफ मिनिस्टर जो है वहाँ पे आके कुछ बोलें या उसके बारे में, लेकिन सिसोदिया जी वहाँ पे गए।
जी।
यहाँ के जो लोकल जो मकामी जो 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 पॉलिटिशियन है अमानतुल्लाह साहब वहाँ पे गए।
पॉलिटिशियन थे। हम्म।
तो ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही नहीं किया, आ, लेकिन जिस सतह पर होनी चाहिए थी वहाँ पर हर पार्टी के साथ, खुसूसन अगर वो इक़्तिदार में है तो बहुत से मसाइल होते हैं। और दूसरे लोग जिनके हाथ में दूसरे मीडिया है, मीडिया तो आम आदमी पार्टी या दिल्ली सरकार के हाथ में नहीं है, बल्कि मीडिया दूसरे लोगों के हाथ में।
जी।
ज़रा सी आप लग्ज़िश कीजिए और फ़ौरन उसको इतना बड़ा पहाड़ बना देंगे जैसा कि हिमालय पहाड़ बन गया, और उस पर कई कई दिन तक चीखते रहेंगे उसमें। तो उनकी भी कुछ कमज़ोरियां हैं या उनकी भी कुछ मजबूरियां हैं जिनको कि हमको सोचना चाहिए। और ये बात दुरुस्त है कि जितना करना चाहिए था वो नहीं किया, लेकिन ये भी कहना कि भाई उन्होंने करने दिया, ऐसा नहीं है। ऐसा कोई भी कोई भी संजीदा और कोई भी अच्छा जो है हुक्मरान, चाहे वो सूबाई सतह का हो या मरकज़ी सतह का हो, ऐसा नहीं करेगा इल्ला कि उसकी नीयत ही ख़राब हो। अब मरकज़ में जो लोग बैठे हैं उनके बारे में ये कह सकता हूँ कि उनकी नीयत अच्छी नहीं है।
जी।
जो जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उनकी नीयत नहीं अच्छी है, बल्कि उनको तो पोलराइजेशन करके उनको मज़ा आता है और उसी से उनकी वोट पॉलिटिक्स चलती है और उसी से वो वोट मिलता है। और ये बात वो साफ साफ बोलते भी हैं, ऐसा नहीं है कि छुपाते भी हैं वो।
जी।
आ, लेकिन ये बात आप जो हमारी सूबाई हुकूमत है या आम आदमी पार्टी के बारे में नहीं कह सकते। उन्होंने पोलराइजेशन की बात नहीं की, उन्होंने तो कहा कि हम अच्छे काम करते हैं, उस पर हमको वोट दीजिए। तो अगर वो मोहल्ला क्लिनिक बना रहे हैं, अगर वो स्कूलों को अच्छा कर रहे हैं, अब इस साल देखिए पूरे हिंदुस्तान में दिल्ली का एक सरकारी स्कूल पूरे हिंदुस्तान में नंबर एक पे आया हुआ है और हमने कमीशन की तरफ से उसको इनाम देने का फ़ैसला किया है उसको।
कौन सा स्कूल है?
अभी मुझे ये नाम याद नहीं है, लेकिन एक उधर रोहिणी वगैरह में है जिसको कि नंबर एक है वो पूरे मुल्क में सरकारी स्कूलों में जो उनका जो भी जो उनका जो रिसर्च हुई है उसमें नंबर एक उसमें पाया गया है।
हम्म।
तो ये तो ये काम है ना, ये
ये हो, हॉस्पिटल हॉस्पिटल को लेकर के और ये जो स्कूल में शिक्षा की जो बात की, इन्हीं सब चीज़ों को गौर में रख कर के जी।
अस्पतालों में बेहतर हुआ है। अस्पताल इतने अच्छे तो अभी अभी इतने अच्छे तो नहीं हुए हैं, लेकिन अस्पताल बेहतर हुए हैं। लोगों को जो है ना फ्री में इलाज शुरू हुआ है। लोग लोगों को ये भी हुआ है अगर आप यहाँ इलाज नहीं पा पा रहे हैं तो आप कहीं और करें, गवर्नमेंट उसको देगी। बहुत सी चीज़ें ऐसी हुई हैं जो कि अभी तक पूरी तरह से नाफिज नहीं हुई। ये बात दुरुस्त है, ऐलान ज़्यादा हुआ है, काम कम हुआ है, लेकिन हुआ है, सोचा गया है। जबकि दूसरी सरकारें उन्होंने नहीं किया था। क्यों नहीं करते थे भाई आप जो है आप जो है डोर स्टेप जो फैसिलिटीज़ है।
इन्हीं इन्हीं चीज़ों इन्हीं चीज़ों को ध्यान में रखते हुए दिल्ली की जो जनता है उसने आम आदमी पार्टी को चुना, चाहे क्षेत्रीय विधायक का चेहरा कोई भी हो, लेकिन लोगों ने साफ तौर पर केजरीवाल के चेहरे पर दिल्ली की सरकार को चुना।
हम्म।
सिर्फ इसीलिए क्योंकि एक उम्मीद थी लोगों को, लेकिन उम्मीद लोगों की टूटती हुई नज़र आ रही है जिस तरीके से दिल्ली के हालात लगातार बनते और बिगड़ते जा रहे हैं।
ठीक है, ठीक है।
अभी इस इस वक्त में भी, इस माहौल में भी अस्पतालों के अंदर मरीज़ों का जो है सिर्फ जो कोरोना वायरस के हैं उन्हीं का इलाज किया जा रहा है। कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी डायलिसिस है और भी कुछ इमरजेंसी केस हैं, उनमें दिक्कतें आ रही हैं। एक प्रेग्नेंट लेडी थी दो, हालांकि हमने भी देखा और शायद आपने भी वो देखा होगा किसी न्यूज़ के माध्यम से, वो रात भर भटकता रहा अपनी बीवी को लेकर के स्कूटी पर एक लड़का। तो इस तरीके की जो तस्वीरें सामने आती हैं, बातें निकल कर सामने आती हैं, तो दावे तो सब करते हैं और लोगों की एक उम्मीद होती है तभी हुकूमत में उसको चुन करके आते हैं, लेकिन ये ये जो उम्मीद थी एक, ये टूटती हुई नज़र आ रही है।
नहीं नहीं, दुरुस्त है। देखिए
तो इसको मैं आपसे जी मैं आपसे मैं आपसे ये जानना चाहूँगा डॉक्टर साहब कि लोगों को अपनी उम्मीद किस तरीके से बना के रखनी चाहिए, या जो केजरीवाल सरकार के जो नुमाइंदे हैं दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल खुद, वो किस तरीके से लोगों का जो ये विश्वास टूट रहा है इसको टूटने से बचा सकते हैं या बचाने की ज़रूरत है?
देखिए कमज़ोरियाँ कमज़ोरियाँ किसी जी। नहीं देखिए, ये मेरा काम नहीं है कि मैं उनका विश्वास बचाऊं या उस विश्वास, ये मैं एक वोटर हूँ, मैं एक वोटर हूँ, जब वोट देने जाऊँगा तो मैं भी ऐसे ही सोचूंगा भी कौन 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 पार्टी हमारा काम कर सकती है, उसको हम वोट देंगे।
आप भी एक वोटर हैं, एक आम एक एक एक, एक आम नागरिक की तरह मैं आपसे पूछ रहा हूँ।
ये एक एक चीज़ है। अलबत्ता ये जो हालात जिस पे आप बात कर रहे हैं, इसमें मरकज़ी सरकार ने जो सेंट्रल गवर्नमेंट, यूनियन गवर्नमेंट है, उसने कुछ आदेश दे रखे हैं कि अस्पतालों में अब आम इलाज नहीं होगा, अस्पतालों में ओपीडी नहीं चलेगी, अस्पतालों में जो पहला जो होगा वो कोरोना वायरस का ही इलाज होगा, ये सब कर रखी है। तो वो चीज़ें जब होती हैं तो वो मरकज़ी जो मकामी सरकार होती कुछ नहीं कर सकती। ये चीज़ जो जो ऑर्डर यहाँ से इन्होंने नाफिज कर दिया वो वो मणिपुर में भी चल रहा है और तमिलनाडु में चल रहा है, केरला में चल रहा है, वही चल रहा है कि हर जगह कोरोना जो कि इस वक्त इनके नज़दीक जो है, और मेरे ख़्याल में ये एक मुनासिब पॉलिसी नहीं है, लेकिन मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ।
सभी स्टेट में।
मैं समझता हूँ कि दूसरे मरीज़ जो है वो भी मर्ज़ से मरते हैं, वो बीमार होते हैं, उनका भी इलाज होना चाहिए। किसी की डायलिसिस है, कोई टीबी का है, कोई का है, उसका भी इलाज होना चाहिए। तो एक तवाज़ुन से होना चाहिए। लेकिन उन्होंने ये किया कि नहीं जी बस जो है कोरोना ही के ऊपर वो करो, जबकि ये ऐसा नहीं है। मतलब ये कि आधी फैसिलिटीज़ आप इसके लिए रखते, आधी उसके लिए रखते, या उसके लिए जल्दी जल्दी बनाते, स्कूल बंद है स्कूलों के अंदर खोल देते, इस तरह की चीज़ें। लेकिन बहरहाल अब जो लोग कर कर रहे हैं, जो फील्ड में हैं, वो ज़्यादा जानते हैं मुसीबतें क्या हैं, सामान है कि नहीं है, इतने डॉक्टर है कि नहीं है, इतने इक्विपमेंट जो तरह तरह के इक्विपमेंट चाहिए उनको, उसे पीपीई है और वेंटिलेटर है, फलां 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 है कि नहीं है, और अगर है भी तो क्या अस्पतालों में लगाया जा सकता है उनको।
जी।
क्वारंटाइन तो वो कर रहे हैं अस्पताल, क्वारंटाइन तो कर रहे हैं वो वो अपने स्कूलों वगैरह में, लेकिन क्वारंटाइन एक अलग चीज़ है और बाकायदा इलाज करना अलग चीज़ है। तो ये जो आपने बात कही है, ये जो ये मुसीबत आ रही है, वो सर, मरकज़ी सरकार की जो सर्कुलर्स आए हैं वो उसके ऊपर है कि भाई कोरोना पर ही सारी तवज्जो इस वक्त है। और बहरहाल उन्होंने कुछ सोच समझ के किया होगा, अपने जो हालात हैं, जो हमारे पास फैसिलिटीज़ हैं। अब ये कहा जा रहा है कि पूरे मुल्क के अंदर हमारे पास एक लाख बेड हैं, एक लाख बेड तो कुछ भी नहीं होता।
जी।
हमारा मुल्क जो इतना बड़ा है, तेरह सौ मिलियन की आबादी है, उसमें एक सौ तीस करोड़, तो उसके अंदर तेरह एक लाख तो कुछ भी नहीं है। तो कुछ सोच समझ के इन्होंने ऐसा किया होगा, तो उसमें ज़रा बर्दाश्त करना चाहिए। अलबत्ता मैं समझता हूँ, बहरहाल मैं एक बाहर से बोल रहा हूँ, इसलिए अंदर जो है होम मिनिस्ट्री या या हेल्थ मिनिस्ट्री क्या सोच रही है या उनके पास क्या मालूमात हैं वो मेरे पास नहीं है। तो उनको कुछ तवाज़ुन रखना चाहिए था कि यानी ये मसलन कि आधी फैसिलिटी किसी अस्पताल में जो आम जो मरीज़ होते थे, ओपीडी उन्होंने बंद कर दिया। ओपीडी बंद करने कोई तुक नहीं है, हर तरह की चीज़ें आती रहती हैं। अब अगर आदमी को कुछ हो गया खुदा न खास्ता कोई ऐसी इमरजेंसी, वो कहाँ जाएगा?
जी।
शायद किसी प्राइवेट में कोई ले भी ले, लेकिन सरकारी में नहीं ले रहे। तो ये चीज़ें जो थी और ये बातें कही गई हैं, मैं नहीं कह रहा हूँ, बल्कि बहुत से लोगों ने कही हैं कि सरकार ने जो, यानी मरकज़ी सरकार ने जो जो बहुत से इक़दामात उठाए हैं, बहुत सोच समझ के नहीं उठाए हैं।
जी।
मसलन ये कि लॉक लॉकडाउन बहुत पहले से होना जाना चाहिए था। लॉकडाउन के बाद सोचना चाहिए था कि जब इतने लाखों लोग अपने घरों को जाएंगे उनका क्या इंतज़ाम होगा, उसका कुछ इंतज़ाम होना चाहिए था। तीन चार दिन ट्रेनें वगैरह चलाई जाती कि भाई लोग घर तो पहुंच जाते, उसके बजाय कि लाखों लोग जो सड़कों पर पड़े हुए हैं। पूरे मुल्क में ये हालत सूरत हाल है कि लोग सड़कों पर हैं, उनको वहाँ पकड़ पकड़ के उनको अस्पतालों में डाला जा रहा है, क्वारंटाइन किया जा रहा है, जो अपने घर जाते थे।
अभी हाल ही में ताज़ा तस्वीर बॉम्बे से बांद्रा की सामने आई है दिल्ली के बाद।
जी हाँ हाँ, वो भी वो वो भी वही है भाई। जब आप ऐलान कर दिया गया कि साहब यहाँ से अब ट्रेनें जाएंगी चौदह तारीख के बाद, तो लोग बेचारे आ गए।
जी। जी।
अब कहा जा रहा है कि ये लोग जो कोई कोई साजिश थी इनकी और ये मस्जिद वाले लोग थे, मान लें क्या नहीं मौका मिल जाता है उनको।
जी। जी।
तो ये कमियाँ गवर्नमेंट की भी कमियाँ हैं कि सही तरीके से उन्होंने प्लानिंग नहीं की, उसकी एंटिसिपेट नहीं किया उसका। जब आप कुछ कर देंगे, लोगों को इस तरह से बंद कर देंगे, बहुत से लाखों लाख लोग हर शहर के अंदर ऐसे हैं जो कि रोज़ाना की उनकी कमाई होती है, दिहाड़ी भी काम करते हैं और फिर शाम को खाते हैं। जब वो बंद हो जाएगा तो यकीनन वो अपने घर ही वापस जाएंगे। तो उसका कोई इंतज़ाम नहीं किया गया। आपके पास यहाँ भी इंतज़ाम नहीं है, कहते हैं कि हर जगह हम पहुँचा रहे हैं, लेकिन पहुँचा नहीं रहे हैं सही मायने में। मेरे पास तो सुबह से लेकर शाम तक, जो रात को बारह बजे भी फ़ोन आते रहते हैं कि भाई हमारा राशन नहीं, हमारे यहाँ नहीं है। और जो हम कुछ करवा सकते हैं ख़ुद भी करते हैं या दूसरे लोगों के ज़रिए करवा सकते हैं वो करवाते हैं। लेकिन हुकूमत को ये सोचना चाहिए, इसलिए कि हुकूमत तो बहरहाल ज़िम्मेदार बनाई गई है, इसीलिए उसका इलेक्शन हुआ है और इसीलिए वहाँ वो बैठी हुई है कि वो सोचती है कि इन इन जगहों पर अब जिन लोगों जगहों को सील किया जा रहा है, ये भी तो एक बड़ा मसला है। सील तो केजरीवाल सरकार नहीं कर रही है, बल्कि ये तो सेंट्रल गवर्नमेंट का ऑर्डर है, ये पुलिस कर रही है ये।
जी। हम्म।
तो इसके बारे में भी शायद बहुत सोच समझ के नहीं किया गया है कि सील तो आप कर देंगे, अंदर कोई इमरजेंसी होगी, किसी कोई किसी को कोई कोई हामिला औरत होगी, उसका बच्चा होना है, किसी को हार्ट अटैक हो गया, फिर क्या होगा?
हम्म।
हार्ट अटैक वाला आदमी तो दो तीन घंटे मर जाता है।
जी।
तो इस सिलसिले में जो है मैं समझता हूँ बहुत ज़्यादा सोच समझ करके एक्सरसाइज नहीं की गई है। जल्दबाजी में कुछ होना चाहिए, कुछ दिखना चाहिए कि भाई हाँ हम कर रहे हैं, तो इस किस्म की चीज़ें ज़्यादा हुई हैं। शायद यानी धीरे धीरे कुछ तब्दीलियाँ भी आ रही हैं, धीरे धीरे कुछ सीख भी रहे हैं, इसलिए ये पहली दफ़ा हुआ है, बल्कि ये जो आफत आई है दुनिया भर में इस तरह की पहली दफ़ा आई है, और भी आती रहती थी, लेकिन इस तरह से लोगों का डर जाना कि भाई ये चीज़ फैल जाएगी और लाखों लाखों लोग जो है इसका शिकार हो रहे हैं, हज़ारों लोग मर रहे हैं, बल्कि एक दिन में एक एक हज़ार लोग मर रहे हैं बाज़ मुल्कों में, जैसे इटली में, अमेरिका में ऐसा हो रहा है।
जी। जी।
तो फिर हुकूमत का यानी इस सिलसिले में आ, कुछ इकदाम करना ज़रूरी था, लेकिन बहरहाल वहाँ बड़ी बड़ी अक्लें बैठी हुई हैं, डॉक्टर लोग हैं, ये एक्सपीरियंस्ड साइंटिस्ट लोग मौजूद हैं, तो उन लोगों को इस्तेमाल करके यानी कुछ ऐसा नतीजा निकालना चाहिए कि यानी लोगों को बहुत ज़्यादा परेशानी ना हो, लेकिन बहरहाल कुछ ना कुछ तो इकदाम करना पड़ेगा और लोगों को बहरहाल उसका जो है तैयार रहना पड़ेगा कि हम जो है यानी कुछ मुश्किलों का शिकार होंगे और उसको बर्दाश्त करना चाहिए। इसलिए कि ये किसी एक फ़र्द की बात नहीं है, बल्कि ये पूरे मुल्क या पूरी कौम को बचाने की बात है। और अगर ये मर्ज़ खुदा न ख़ास्ता हर हर गली में पहुंच जाए, हर हर करिए, हर हर गांव में पहुंच जाए, फिर तो मालूम नहीं यहाँ क्या शक्ल बनेगी।
बहुत मुश्किल हो जाएगी।
जी।
जी। तो ये सुना आपने डॉक्टर ज़फ़रुल इस्लाम खान साहब को, बड़ी बेबाकी से सारे सवालों के जवाब दिए और अपने जो ख़याल हैं वो भी आपके सामने रखे, हमारे सामने रखे। हुकूमतें किस तरीके से इसमें लापरवाही बरतने के तौर पर देखी जा सकती हैं, ये आप साफ देख सकते हैं। कहीं ना कहीं सरकार की भी लापरवाही रहती है, लेकिन जिस तरीके से ये एक बड़ा संकट, एक बड़ी बीमारी कोरोना वायरस की मुल्क के अंदर है, इसी को ध्यान में रखते हुए ये सारे कदम उठाए गए, लेकिन जिस तरीके से जल्दबाजी में उठाए गए उसमें कहीं ना कहीं लापरवाही सबसे बड़ी रही है। लापरवाही रहने के साथ में जो सरकार है दिल्ली की, केजरीवाल सरकार, उसकी भी लापरवाही रही है। तमाम सवाल लगातार उठते रहे हैं और उठते रहेंगे जब तक इस बात को साफ़ नहीं किया जा सकता। मीडिया के जो पहलू हैं, मीडिया के ऊपर भी लगातार सवाल उठते चले आ रहे हैं। लोग इस चीज़ को देख भी रहे हैं और सुन भी रहे हैं और समझ भी रहे हैं जिस तरीके से ये तस्वीरें सामने निकल के आ रही हैं मीडिया की नैरेटिव खबरें चलाने के बाद में। हालांकि पुलिस प्रशासन जो यूपी का है उसने इन चीज़ों को साथ के साथ अपनी सफाई दी है कि नहीं, इस तरीके से ये कोई मामला नहीं है tablighi jamat का, ये सब इस तरीके से चलाया जा रहा है। जितनी भी खबरें चलाई गई वो सब आप लोगों के सामने है। तो इसी तरीके से आप लोगों को समझने की भी ज़रूरत है और हमें भी ये खुद भी समझना चाहिए कि जो सरकारें हैं वो जब कदम उठाती हैं तो जल्दबाजी में लापरवाही ज़रूर होती है, लेकिन इस वक्त जो लापरवाहियाँ सरकार ने बरती हैं उनको भी किसी दूसरे नज़रिए से समझने की ज़रूरत है, जिस तरीके की तस्वीरें सामने आ रही हैं। गौर करने वाली बात यही है। अगर हमारा ये प्रोग्राम आपको अच्छा लगा है, पसंद आया है, तो आप इसको शेयर करें, लाइक करें और हमारे चैनल की मदद करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। दिल्ली से News Mx के लिए मैं अब्दुल वाजिद निसार।